सभी दर्शकों का PunjabKesari.com में स्वागत है और मैं हूं आपके साथ खुशबू। आज 21 जुलाई 2024 दिन रविवार है। आज के पंचांग के अनुसार आज विक्रम संवत 2081 के आषाढ़ मास की पूर्णिमा तिथि है। आषाढ़ पूर्णिमा को गुरु पूर्णिमा भी कहा जाता है। पूर्णिमा तिथि दोपहर तीन बजकर पैंतालीस मिनट तक रहेगी। इसके बाद प्रथमा तिथि का आरंभ हो जाएगा। आज उत्तर आषाढ़ा नक्षत्र है और विश्व kumb योग है। बव करण है। आज चंद्रमा प्रातः सात बजकर पच्चीस मिनट तक धनु राशि में गोचर करेंगे, उसके बाद मकर में चले जाएंगे। बिजनेस संबंधी यात्रा की बात करें तो आज दक्षिण या पूर्व दिशा की यात्रा आप कर सकते हैं। पंचांग के बाद अब बात करते हैं आज के वास्तु टिप्स की। शनि ग्रह पश्चिम दिशा का स्वामी है, इसीलिए जब कुंडली में शनि खराब स्थानों का स्वामी हो तो ही शनि के बीज मंत्रों का जाप करना चाहिए। यदि शनि अच्छे भावों का स्वामी हो तो कभी भी शनि के मंत्र जाप ना करें। शुभ शनि का लाभ लेने के लिए दाएं हाथ की मिडिल फिंगर में नीलम पहननी चाहिए। शनि जब अच्छा हो तो वह बिजनेस या घर की पश्चिम फेस की जमीन से लाभ देता है। वास्तु टिप्स के बाद आप लोगों के लिए आज का सुविचार है कि दुनिया में विपत्ति से बढ़कर अनुभव सिखाने वाला आज तक एक भी विद्यालय नहीं खुला है। इसीलिए अपनी परेशानियों से जीवन के सबक सीखिए और निरंतर आगे बढ़ते जाएं। अब बात करते हैं आज के राशिफल की। कौन सी राशि के लोगों के लिए आज का दिन शुभ रहेगा और कौन सी राशि वालों को आज विशेष सावधानी रखने की जरूरत है, चलिए इस पर नजर डालते हैं। मेष राशि वाले लोग परिजनों से ज्यादा आशा ना रखें, आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। बड़े बुजुर्गों की सहायता से लाभ होगा। वाद विवाद से दूर रहें, अन्यथा मानहानि की आशंका बनी रहेगी। मां अथवा घर में किसी बुजुर्ग महिला के स्वास्थ्य के प्रति सावधान रहें। वृषभ राशि वाले लोगों के लिए समाज में कुछ लोग उनका अहित करना चाहेंगे। हालांकि मित्र नक्षत्र के कारण कार्यों में अचानक सुधार की संभावना जरूर बन रही है। आज नए कार्य करने की प्रेरणा मिलेगी, अब हम नए कार्य प्रारंभ कर पाएंगे। लोगों की राय आपके लिए सकारात्मक रहेगी। मिथुन राशि वाले लोगों के लिए मान सम्मान की प्राप्ति संभव है। किसी सामाजिक कार्यक्रम में शिरकत करने का योग है। हालांकि खर्च की अधिकता से परेशान रह सकते हैं। स्त्री पक्ष की ओर से लाभ की संभावना बनती दिखाई देती है। अचानक कहीं से अधिक सहयोग मिल सकता है, जिससे धन की सुविधा में भी वृद्धि होगी। कर्क राशि वाले लोग आज स्थायी संपत्ति, वाहन आदि की खरीद फरोख्त में विचार विमर्श अवश्य करें। किसी मांगलिक या धार्मिक कार्यक्रम में जाने की संभावना बनती दिखाई दे रही है। खांसी या सांस संबंधी कोई रोग उभर सकता है। स्वास्थ्य का पाया आज कमजोर बना रहेगा, इसीलिए सावधानी जरूरी है। सिंह राशि वाले लोगों के लिए व्यापार में अचानक किसी बाधा के कारण नई चिंता होगी। धार्मिक स्थल की यात्रा लाभकारी रहेगी। विदेश में रह रहे किसी मित्र या स्नेही जनों के समाचार मिलेंगे। चोट मोच का भय बना रहेगा। ले देकर काम निकालने की प्रवृत्ति का आज कुछ लाभ मिलने की संभावना है।
कन्या राशि वाले लोगों को मित्रों का सहयोग मिल सकेगा। सरकार की किसी योजना से आप लाभ उठा सकेंगे, लेकिन गोचर का चंद्रमा बहुत अच्छा नहीं है। धन मान सम्मान में वृद्धि होगी। परिवार में आनंद का वातावरण छाया रहेगा। सरकारी कार्य संपन्न होंगे। स्वास्थ्य का ध्यान रखें। तुला राशि वाले लोग आज बौद्धिक तथा लेखन के कार्यों में सक्रिय रहेंगे। सोच समझकर वाहन चलाना आपके हित में रहेगा। प्रेम संबंधों में नवीनता का आभास हो सकता है। प्रपोज करने के लिए आज का दिन ठीक है। मन माफिक जवाब मिलने की संभावना रहेगी। घूमने या पर्यटन पर बात हो सकती है। वृश्चिक राशि वाले लोगों के लिए धन के लिहाज से दिन ठीक नहीं, इसीलिए मेहनत कीजिए और आगे बढ़ते रहे। किसी दोस्त को नाराज ना करें। चंद्रमा की अनुकूलता के कारण भाग्य पक्ष बलवान है, इसीलिए ज्यादा चिंता की बात नहीं है, लेकिन सोचे गए सभी कार्य हो पाने संभव नहीं। धनु राशि वाले लोगों के लिए साय तक कार्यों के सिद्ध होने में गति आएगी। परेशानी की कोई बात नहीं है। कुल मिलाकर लाभ में रहेंगे। रिश्तेदारी में जाने से दैनिक कार्यों में बाधा आएगी। आज आपके मन में परिवर्तन शीघ्र आएंगे, जिससे आपका मन कुछ दुविधा युक्त रह सकता है। मकर राशि वाले लोग हाथ में आया हुआ अवसर सही निर्णय ना लेने के कारण आज गवा सकते हैं। आज बृहस्पति की शुभ स्थिति के कारण कुछ हद तक आपकी स्थिति को मजबूत बनाएगा। खांसी और कफ की शिकायत हो सकती है, इसलिए स्वास्थ्य का ध्यान रखें। kumb राशि वाले लोगों के लिए यात्रा के योग है। खास तौर पर बिजनेस यात्रा के लिए आज का दिन सबसे अच्छा परिणाम दे सकता है। वाणी द्वारा आप दूसरों को अपने प्रति आकर्षित करें तो लाभकारी रहेगा। आज दिन की शुरुआत प्रसन्न मन और स्वस्थ चित्त से होगी। आर्थिक दृष्टि से आज का दिन लाभदायक है। मीन राशि वाले लोगों को मित्र या परिवार के सदस्यों का साथ मिलेगा। सूर्य को बलवान करें तो जीवन में बेहतर उपलब्धि पा सकेंगे। बहुत अच्छा हो कि महत्व के कामों को प्राथमिकता के आधार पर निपटा लिया जाए, क्योंकि गोचर ग्रह आपके पक्ष के है। साझेदारी में भी लाभ हो सकता है। आज के राशिफल में बस इतना ही। अगर आपके मन में आज के राशिफल को लेकर कोई भी सवाल जवाब है तो कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं और ऐसी ही जानकारी के लिए बने रहे PunjabKesari.com के साथ।